अनाथ लड़की कहानी मुंसी प्रेमचंद सेट पुरसोतम दास पूना की सरस्वती पाट साला का मौएना करने के बाद बाहर निकले तो एक लड़की ने दवड़कर उनका दामन पकड़ लिया सेट जी रुख गए और महबबत से उसकी तरब देख कर पूछा क्या नाम है लड़की ने जवाब दिया रोहडी सेट जी ने उसे गोद में उठा लिया और बोले तुम्हें कुछ इनाम मिला लड़की ने उनकी तरब बच्चो जैसी गंभीरता से देख कर कहा तुम चले जाते हो मुझे रोना आता है मुझे भी साथ लेते चलो सेट जी ने हसकर कहा मुझे बड़ी दूर जाना है तुम कैसे चलोगी रोहडी ने प्यार से उनकी गर्दन में हाथ डाल दिये और बोली जहां तुम जाओगे वही मैं भी चलोगी मैं तुम्हारी बेटी हूँगी मदर्से के अफसर ने आगे बढ़कर कहा इसका बाप साल भर हुआ नहीं रहा मा कपड़े सीती है बड़ी मुश्किल से गुजर होती है सेट जी के सवभाव में करुना बहुत थी यह सुनकर उनकी आखें भराई उस भूली प्रार्थना में वह दर्द था जो पत्थर से दिल को पिगला सकता है बेकसी और यतीमी को इस से ज़्यादा दर्दनाग धंग से जाहिर करना नामुम्किन था उन्होंने सोचा इस नन्हे से दिल में ना जाने क्या अर्मान होंगे और लड़कियां अपने खिलवने दिखा कर कहती होंगी यह मेरे बाप ने दिया है वह अपने बाप के साथ मदर से आती होंगी उसके साथ मेलों में जाती होंगी और उनकी दिलचस्पियों का जिक्र करती होंगी यह सब बातें सुन सुन कर इस बहुली लड़की को भी ख्वाहिस होती होगी कि मेरे बाप होता मा की महबत में गहराई और आत्मिक्ता होती है जिसे बच्चे समझ नहीं सकते बाप की महबत में खुसी और चाव होता है जिसे बच्चे खुब समझते हैं सेट जी ने रोहडी को प्यार से गले लगा लिया और बोले अच्छा मैं तुम्हें अपनी बेटी बनाऊंगा लेकिन खुब जी लगा कर पढ़ना अब छुट्टी का वक्त आ गया है मेरे साथ आओ तुम्हारे घर पहुचा दूँ यह कहकर उन्होंने रोहडी को अपनी मोटर कार में बिठा लिया रोहडी ने बड़े इत्मिनान और गर्व से अपनी सहलियों की तरब देखा उसकी बड़ी बड़ी आँखें खुसी से चमक रही थी और चेहरा चांदनी रात की तरह खेला हुआ था सेट ने रोहडी को बजार की खुप सैर कराई और कुछ उसकी पसंद से कुछ अपनी पसंद से बहुत सी चीज़े खरी दी यहां तक कि रोहडी बाते करते करते कुछ ठक सी गई और खामोस हो गई उसने इतनी चीज़े देखी और इतनी बाते सुनी कि उसका जी भर गया साम होते होते रोहणी के घर पहुँचे और मोटर कार से उतर कर रोहणी को अब कुछ आराम मिला दर्वाजा बंद था उसकी मा किसी ग्राह के घर कपड़े देने गई थी रोहणी ने अपने तोफों को उलटना पलटना सुरू किया खूबसूरत रवड के खिलवने चीनी की गुडिया जरा दबाने से चूचू करने लगती और रोहणी यह प्यारा संगीत सुनकर फूली ना समाती थी रेश्मी कपड़े और रंग बरंगी साड़ियों की कई बंडल थे लेकिन मख मली बूटे की गुलकारियों ने उसे खूब लभाया था उसे उन चीजों के पाने की जितनी खुसी थी उससे ज्यादा उन्हें अपनी सहलियों को दिखाने की बैचेनी थी सुंद्री के जूते अच्छे सही लेकिन उनमें ऐसे फूल कहां है ऐसी गुडिया उसने कभी देखी भी ना होगी इन खयालों से उसके दिल में उमंग भराई और वह अपनी मोहिनी आवाज में गीत गाने लगी सेड़ जी दरवाजे पर खड़े इन पवित्र द्रस्त का हारदिक आनन्द उठा रहे थे इतने में रोहणी की मा रुकमणी कपड़ों की एक पोटली लिये हुए आती दिखाई दी रोहणी ने खुसी से पागल होकर एक छलांग भरी और उसके पैरों से लिपट गई रुकमणी का चेहरा पीला था आँखों में हसरत और बेकसी छिपी हुई थी गुप्त चिंता का सजीव चित्र मालूम होती थी जिसके लिए जिन्दगी में कोई सहारा नहीं मगर रोहणी को जब उसने गोद में उठा कर प्यार से चूमा जरा देर के लिए उसकी आखों में उम्मेद और जिन्दगी की जलक दिखाई दी मुर्जाया हुआ फूल खिल गया बोली आज तु इतनी देर तक कहा रही मैं तुझे धुड़ने पाट साला गई थी रोहणी ने ठुमक कर कहा मैं मोटर कार पर बैठ कर बाजार गई थी वहाँ से बहुत अच्छी अच्छी चीजें लाई हूँ वह देखों कौन खड़ा है मा ने सेड़ जी की तरफ ताका और लजा कर स्थिर जुका लिया बरामदे में पहुचते ही रोहणी मा की गोच से उतर कर सेड़ जी के पास गई और अपनी मा को यकीन दिलाने के लिए भूले पन से बोली क्यों तुम मेरे बाप हो ना सेड़ जी ने उसे प्यार करके कहा हाँ तुम मेरी प्यारी बेटी हो रोहणी ने उनसे मुह की तरफ याचना भरी आखों से देख कर कहा अब तुम रोज यहीं रहा करोगे सेड़ जी ने उसके बाल सुलजा कर जवाब दिया मैं यहां रहूंगा तो काम कौन करेगा मैं कभी कभी तुम्हें देखने आया करूंगा लेकिन वहां से तुम्हारे लिए अच्छी अच्छी चीजे भेजूँगा रोहणी कुछ उदास सी हो गई इतने में उसकी माने मकान का दरवाजा खोला और बड़ी फूर्ती से मैले बिछावन और फटे हुए कपड़ी समेट कर कोने में डाल दिये कि कहीं सेड जी की निगाह उन पर न पड़ जाए यह स्वाविमान इस्त्रियों की खास अपनी चीज है रुकमणी अभी सोच में पड़ी थी कि मैं इनकी क्या खातिर तवाजू करूं उसने सेड जी का नाम सुना था उसका पती हमेशा उनकी बड़ाई किया करता था वह उ उनकी दया और उदार्ता की चर्चाएं अनेकों बार सुन चुकी थी वह उन्हें अपने मन का देवता समझा करती थी उसे क्या उमीद थी कि कभी उसका घर भी उसके कदमों से रोसन होगा लेकिन आज जब वह सुब दिन संयोक से आया तो वह इस काविल भी नहीं कि उन्हे पान और इलाइची भी नहीं वह अपने आस्मों को किसी तरह रोक न सकी आखिर जब अंधेरा हो गया और पास के ठाकुर द्वारे से घंटों और नगालों की आवाजे आने लगी तो उन्होंने जरा उची आवाज में कहा बाई जी अब मैं जाता हूं मुझे अभी यहां बहुत काम करना है मेरी रोहनी को कोई तकलीफ ना हो मुझे जब मौका मिलेगा उसे देखने आऊंगा उसके पालने पोसने का काम मेरा है और मैं उसे बहुत खुशी से पूरा करूंगा उसके लिए अब तुम कोई फिक्र मत करो मैंने उसका वजीफा बान दिया है और यहा कर उन्होंने अपना खूबसूरत बटूआ निकाला और रुकमणी के सामने रख दिया गरीव औरत की आखों में आसु जारी थी उसका जी बरबस चाहता था कि उसके पैरों को पकड़ कर खूब रुई आज बहुत दिनों के बाद एक सच्चे हमदर्द की आवाज उसके मन मे आई थी जब सेड़ जी चले तो उसने दोनों हाथों से प्रणाम किया उसके हिरदय की गयराईयों से प्राफना निकली आपने एक बेबस पर दया की है इसवर आपको इसका बदला दी दूसरे दिन रोहणी पाट साला गई तो उसकी बागी सजदज आखों में खूबी जा की तरह विबस नेत्रों से देखा करती थी आज उसकी एक एक क्रिया से सैसवोचित गर्व और चंचलता टपकती थी और उसकी जवान एक दम के लिए भी न रुकती थी कभी मोटर की तेजी का जिक्र था कभी बाजार की दिल्चस्पियों का बयान कभी अपनी गुडियों क कुसल मंगल की चर्चा थी और कभी अपने बाप की महबत की दास्तान दिल था कि उमंगों से भरा हुआ था एक महिने बाद सेट पुरसोतम दास ने रोहनी के लिए फिर तोफे और रुपए रवाना किये बेचारी विद्वा को उनकी कृपा से जीवका की चिंता से छुट जलते तो रोहनी को देखने जरूर आते और उनका आगमन उसकी प्रसंदता और मनुरंजन के लिए महिनों का समान एकठा कर देता इसी तरह कई साल गुजर गए और रोहनी ने जवानी के सुहाने हरे भरे मैदान में पैर रखा जबकि बच्पन की भोली-भाली अदाओं मे एक खास मतलब और इरादों का दखल हो जाता है रोहनी अब आंत्रिक और बाह संदर में अपनी पाटसाला की नाक थी हाव भाव में आकर सक गंभीरता बातों में गीत का सा खिचाओ और गीत का सा आत्मिक रस था कपड़ों में रंगीन साधगी आखों में लाच संकोच वि धीरे धीरे ताय करती चली जाती थी सेट जी के बड़े बेटे नरोतम दास कई साल तक अमेरिका और जर्मनी की युनिवर्ष्टियों की खाक चानने के बाद इंजिरिंग विभाग में कमाल हासिल करके वापस आई थी अमेरिका के सबसे प्रितिश्चित कालेज में उन्हो दूर दूर से आई थे सस्वती पाट साला को भी निमंत्रण मिला और रोहणी को सेठानी जी ने विशेश रूप से आमंत्रित किया पाट साला में हपतों तैयारियां हुई रोहणी को एकदम के लिए भी चाइन ना था यह पहला मौका था कि उसने अपने लिए बहुत सिल्वे स्टेशन पर मौजूद थी रोहणी गाड़ी से उतरते ही उनके पैरों की तरफ जुकी लेकिन उन्हों ने उसे चाती से लगा लिया और इस तरह प्यार किया कि जैसे वह उनकी बेटी है वह उसे बार-बार देखती थी और आखों से गर्व और प्रेम तपक इस जलसे के लिए ठेक समुदर के किनारे एक हरे भरे सुहाने मैदान में एक लंबा चौड़ा सामियाना लगाया गया था एक तरफ आदमियों का समुद्र उमड़ा हुआ था दूसरी तरफ समुद्र की लहरें उमड़ रही थी गोया वह भी इस खुसी में सरीक थी जब उ रोणी बाई के आने की खबर सुनी तो हजारों आदमी उसे देखने के लिए खड़े हो गए यही तुह लड़की है जिसने अपकी सास्त्री की परिक्षा पास की है जरा उसके दरसन करने चाहिए अब भी इस देश की इस्त्रियों में ऐसे रतन मौजूद हैं भोले भाले देश प्रेमियों में इस तरह की बातें होने लगी सहर की कई प्रतिश्चित महिलाओं ने आकर रोणी को गले लगाया और आपस में उसके संदर और उसके कपड़ों की चर्चा होने लगी आखिर मिश्टर पुरसोतम दास तस्रीप लाए हाला की वह बड़ा सिष्ट और ग पकड़ी और उन पर जालटके कई मिनट तक यहीं तूफान मचा रहा कहीं कुर्सियां टूटी कहीं कुर्सियां उल्टी कोई किसी के उपर गिरा कोई नीचे ज्यादा तेज लोगों में धावल धपा होने लगा तब बीन की सोहानी आवाजे आने लगी रोणी ने अपनी म परीवाणी दिलों पर वह नसा सब पैदा कर रही थी जिससे प्रेम की लहरें उठती हैं जो दिल से बुराईयों को मिटाता है और उससे जिंदगी की हमेशा याद रहने वाली यादगारें पैदा हो जाती हैं गीत बंद होने पर तारीफ की एक आवाज ना आई वही तान से लोगों को थोड़ी निरासा हुई यह दोस्तों की मंदली में उनकी वक्तता के आवेग और प्रवाह की कोई सीमा ना थी लेकिन साजनिक सवा के सामने खड़े होते ही सब्द और बिर्चार दोनों ही उनसे बेवफाई कर जाते थे उन्होंने बड़ी-बड़ी मुश्कि आया वह रेशमी हार जो सरस्वती पाट साला की ओर से भेजा गया था मेज पर रखा हुआ था उसे हीरो के गले में कौन डाले प्रेसीडेंट ने महिलाओं की पंक्ती के ओर नजर दोड़ाई चुनने वाली आख रोहणी पर पड़ी और ठैर गई उसकी छाती धड़कने ल गले में हार डाल दिया दूसरे दिन सरस्वती पाट साला के महमान विदा हुए लेकिन कौसल्या देवी ने रोहणी को ना जाने दिया बोली अभी तुम्हें एक हपता रहना होगा आखिर मैं भी तो तुम्हारी मां हूँ एक मां से इतना प्यार और दूसरी मां से इतना अ और बहुत कोसिस करने पर भी आस्मों को ना रोख सकी नरोतम दास भी आये थी उनका चेहरा उदास था कौसल्या ने उनकी तरफ सहानु भूती पून आखों से देखकर कहा मुझे यह तो ख्याली न रहा रोहणी क्या यहां से पूना तक अकेली जाएगी क्या हरज है तुम लिखें विदाई की बातचीत का मौका भी मिलता है या नहीं अब खूब जी भर कर अपना दर्दे दिल सुनाएंगे और मुम्किन हुआ तो उस लास संकोच को जो उदासींता के परदे में छिपी हुई है मिटा देंगे रुकमणी को अब रोहनी की साधी की फिक्र पैदा तो वे यही जवाब देते कि मैं खुद फिक्र में हूँ रुकमणी को उनकी यह टाल मटूल बुरी मालूम होती थी रोहनी को बंबई से लवटे महिना भर हो चुका था एक दिन वहापाट साला से लवटी तो उसे अम्मा की चारपाई पर एक खत पड़ा हुआ मिला रोहन जबसे मैंने तुम्हारी लड़की को बंबई में देखा है मैं उस पर रिज गई हूँ अब उसके बगार मुझे चायन नहीं है क्या मेरा ऐसा भाग होगा क्यों मेरी बहु बन सके मैं गरीब हूँ लेकिन मैंने सेट जी को राजी कर लिया है तुम भी मेरी या विंती करो मैं तुम्हारी लड़की को चाहे फूलों की सेच पर ना सुला सकूं लेकिन इस घर का एक एक आदमी उसे आखों की पुतली बना कर रखेगा अब रहा लड़का मा के मुझ से लड़के का बखान कुछ अच्छा नहीं मालूम होता लेकिन यह कह सकती हूं कि परमात्मा जोड़ी अपने हाथों से बनाई है सूरत में सभाव में विद्या में है द्रश्टी से वह रोहनी के योग है तुम जैसे चाहे अपना इत्मिनान कर सकती हो जवाब जल देना और ज्यादा क्या लुखूं नीचे थोड़े से सब्दों में सेट जी ने उस पाइगाम की पूचने लगी नरोत्तमदास की तस्वीर उसकी आँखों के सामने आखड़ी हुई उनकी वह प्रेम की बातें जिनका सिचला बंबई से पूना तक नहीं तूटा था कानों में गूजने लगी उसने ठंडी सास ली और उदास होका चारपाई पर लेड़ गई सरस्वती पाट साला में एक बार फिर सजावट और सफाई की द्रस दिखाई दे रहे हैं आज रोहणी की साधी का सुब दिन साम का वक्त बसंत का सुहाना मौसम पाट साला के दारो दिवार मुस्करा रहे हैं और हरा भरा बगीचा फूला नहीं समाता चन्रमा अपनी बारात लेकर पूरव की तरफ से निकला उसी वक्त मंगला च्रण का सुहाना राग उस रुपहली चांदनी और हलके हलके हवा के जोकों में लहरे मारने लगा दूला आया उसे देखते ही लोग हैरत में आ गए यह नरूत्तम दास थे दूला मंडप के नीच हवन कुंड बना था हवन शुरूगा खुसबू की लपेटे हवा में उठी और सारा मैदान महग गया लोगों के दिलो दुमाग में ताजगी की उमंग पैदा हुई फिर संसकार की बारी आई दूला और दुलहन ने आपस में हमदर्दी जिम्मेदारी और वफादारी के प वक्त एक नई बलवान आत्मिक सक्ति के अनभूती हो रही थी जब साधी की रसमें खत्म हो गई तो नाच गाने की मजलिस का दवर आया मोहग गीत गुझने लगे सेड़ जी ठक कर चूर हो गए थे जरा दम लेने के लिए बगीचे में जाकर एक बेंच पर बैट गए ने उसे उठाकर गले से लगा लिया और हसकर भूले क्यों अब तो तुम मेरी अपनी बेटी हो गई